Hello students, today we are going to prove theorem 1 of chapter 6. If a ray stands on a line, then the sum of the adjacent angles so formed is 180 degree. अगर कोई रे सी डी स्टैंड करती हो एक line ए बी पर, तो प्रूव करना है कि यहाँ पर जो एडजेसेंट एंगल्स बनते हैं angle B C D and angle A C D, इसका सम मीन्स प्लस करने पर 180 डिग्री बनेगा। तो गिवन है हमें a ray C D stands on a line AB such that angle ACD and angle BCD are formed. तो एक रे सी डी है line ए बी पर, तो ये इस तरह से बनती है कि यहाँ पर दो एडजेसेंट एंगल्स फॉर्म हो जाते हैं। टू प्रूव, प्रूव क्या करना है कि ये जो एडजेसेंट एंगल्स बने हैं angle A C D plus angle B C D, इनको प्लस करने पर 180 डिग्री बनता है, मीन्स सप्लीमेंट्री एंगल बनते हैं। कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन की जाएगी। Draw C E perpendicular to A B, draw किया जाएगा C E perpendicular to A B. यहाँ पर ये 90 डिग्री जो है कंस्ट्रक्ट किया जाएगा C E perpendicular to A B. Now let's start the proof. Angle ACD equal to angle ACE plus angle ECD. अगर ACD angle को लिखना हो तो ये लिखेंगे angle ACE plus angle ECD, means इन दोनों एंगल्स को प्लस करने पर ही ये एंगल ACD बनता है। Question number 1 and angle BCD, इसी तरह से एंगल BCD को कैसे लिख सकते हैं, angle BCE minus angle ECD। Angle BCD को कैसे लिख सकते हैं, angle BCE minus angle ECD, means इस पूरे एंगल में से इस एंगल को माइनस कर देंगे तो ये BCD angle बन जाएगा। तो ये है equation number 2। Adding 1 and 2, दोनों को ऐड कर देते हैं। Angle A C D plus angle B C D equal to में angle A C E plus angle B C E plus angle E C D, यहाँ माइनस साइन है तो plus minus minus E C D, E C D minus E C D ये ज़ीरो हो जाएगा और ये हमारे पास बचेगा angle A C D plus angle B C D equal to angle A C E 90 degree है क्योंकि ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया था। इसी तरह से एंगल बी सी ई भी 90 डिग्री है क्योंकि सी ई लाइन जो है सी ई परपेंडिकुलर है ए बी पर। तो इस तरह से angle A C D plus angle B C D equal to 180 degree, 90 plus 90 180 degree बन जाएंगे। हैंस प्रूव्ड। तो इस तरह से ये प्रूव हो जाएगा। इसे लीनियर पेयर भी कह सकते हैं। लीनियर पेयर को प्रूव किया गया है यहाँ पर कि दो एडजेसेंट एंगल्स जो कि एक स्ट्रेट लाइन पर बनते हों उनका सम 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर ये लीनियर पेयर भी प्रूव हो जाता है, which implies that the sum of the angles of a linear pair is 180 degree. तो इस तरह से लीनियर पेयर जो है उनके जो एंगल्स हैं उसका सम 180 डिग्री हो जाएगा।